नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand बोर्ड मैट्रिक इंटर की परीक्षा मार्च के अंतिम सप्ताह में। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल जैक ने मैट्रिक एवं इंटरमीडिएट की परीक्षा की तैयारी शुरू कर दी है। जैक के सचिव महीप कुमार सिंह ने शुक्रवार को शिक्षा सचिव राजेश शर्मा से मिलकर परीक्षा को लेकर मार्गदर्शन प्राप्त किया। सचिव ने उन्हें परीक्षा की तैयारी करने के निर्देश देते हुए कहा कि विभाग द्वारा शीघ्र ही परीक्षा के पैटर्न को लेकर विधिवत पत्र जारी कर दिया जाएगा। इधर जैक सचिव ने परीक्षा की तैयारियों को लेकर सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों के साथ बैठक की। अब तक की तैयारी के अनुसार मैट्रिक एवं इंटरमीडिएट की परीक्षा मार्च के अंतिम सप्ताह में होगी। साथ ही पहले एवं दूसरे टर्म की परीक्षा एक साथ होगी। पहली पाली में पहले टर्म के तहत ओएमआर सीट पर परीक्षा ली जाएगी, जबकि दूसरी पाली में दूसरे टर्म के तहत विषयनिष्ठ परीक्षा होगी। इसमें लघु उत्तरीय एवं दीर्घ उत्तरीय प्रश्न पूछे जाएंगे। Jharkhand में 10 फरवरी को फिर बारिश की संभावना। पश्चिमी विक्षोभ का असर इन दिनों Jharkhand में दिख रहा है। शुक्रवार को राज्य के कई स्थानों पर हल्के से मध्य दर्जे की बारिश हुई, वहीं कहीं-कहीं बर्फबारी भी हुई है। बेमौसम बारिश से किसानों को काफ़ी नुकसान हो रहा है। मौसम विभाग ने आगामी 10 फरवरी को भी बारिश की संभावना जताई है। केंद्रीय मौसम संस्थान Ranchi के मौसम वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया कि उत्तरी पाकिस्तान में विक्षोभ और उत्तर भारत में हो रही बारिश और बर्फबारी का असर Jharkhand के कई जिलों में शुक्रवार को देखने को मिला। वहीं बारिश के बाद दिन भर आकाश में बादल छाए रहे। Jharkhand में सरस्वती पूजा आज। Jharkhand में 5 फरवरी को सरस्वती पूजा है। इसकी तैयारी अंतिम चरण में है। चौक चौराहों और मोहल्ले टोले में मंडप बनाए जा रहे हैं। कई बड़ी क्लब गुरुवार से ही मंडप में मां सरस्वती की प्रतिमा स्थापित करते दिखे। कोरोना के कारण इस वर्ष भी पहले की तुलना में मंडप नहीं बन रहे। मूर्तिकारों का कहना है कि इस वर्ष सरस्वती पूजा का बाजार बिल्कुल ठप है। यही कारण है कि मूर्तिकार, कारीगर और सजा साजे के काम से जुड़े कर्मियों को रोजगार के दूसरे विकल्पों को अपनाना पड़ रहा है। बता दें, कोरोना काल से पहले एक मूर्तिकार को मां सरस्वती की साढ़े तीन सौ से चार सौ प्रतिमा का ऑर्डर मिलता था, जो इस वर्ष प्रतिमा का ऑर्डर आधा है। Jharkhand में प्लस टू स्कूलों के लिए 1400 टीचर जल्द होंगे बहाल। Jharkhand के 125 हाई स्कूल को प्लस टू अपग्रेड करने के बाद शिक्षकों की जल्द वैकेंसी भी निकलेगी। शिक्षकों के पद सृजन की प्रक्रिया भी जल्द शुरू की जाएगी। एक स्कूल में 11 शिक्षकों का पद सृजन होगा। ऐसे में सभी स्कूलों के लिए कुल 1375 शिक्षकों के पद सृजित होंगे। शिक्षकों के पद सृजित होने तक हाई स्कूल के शिक्षक क्लास लेंगे। इसके अलावा स्कूलों में आवश्यकता अनुरूप शिक्षकों की प्रतिनियुक्ति की जा सकेगी। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने शिक्षकों के पद सृजन की प्रक्रिया जल्द शुरू करने की बात कही है।
देवघर एम्स में जल्द खुलेगा नशा मुक्ति केंद्र। देवघर एम्स प्रबंधन ने एम्स में नशा मुक्ति केंद्र खोलने की योजना बनाई है। एम्स की आयुष बिल्डिंग में केंद्र खोलने का निर्णय लिया गया है। देवघर समेत संताल परगना में नशे का सेवन, खासकर शराब, तंबाकू के अलावा ड्रग्स लेने वाले की बड़ी संख्या को देखकर इसके लत से छुटकारा दिलाने के लिए यह योजना तैयार की गई है। एम्स प्रबंधन ने स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय को नशा मुक्ति केंद्र खोलने संबंधित प्रस्ताव भी भेज दिया है। नशा का सेवन करने वालों की काउंसलिंग और इलाज के लिए केंद्र में विशेष डॉक्टर की नियुक्ति की जाएगी। इन्हें भर्ती करने के अलावा इनके लिए दवा की भी व्यवस्था रहेगी। बाबा बैद्यनाथ पर आज चढ़ेगा तिलक, मिथिलांचल से अस्सी हजार पहुंचे तिलकहरू। बसंत पंचमी पर शनिवार को पूरे विधि विधान से बाबा बैद्यनाथ का तिलक चढ़ाया जाएगा। परंपरा के अनुसार मिथिलांचल क्षेत्र के आए भक्त बैद्यनाथ ज्योतिर्लिंग पर जलार्पण के बाद तिलक चढ़ाएंगे और इसके बाद होली खेलेंगे। इसको लेकर बाबा मंदिर प्रबंधन की ओर से सारी तैयारी पूरी कर ली गई है। मिथिलांचल से करीब अस्सी हजार तिलकहरू पहुंच गए हैं, जो शहर के विभिन्न मैदानों व स्कूल ग्राउंड में पिछले चार दिनों से जमे हुए हैं। पूरा देवघर तिलकहरू से पटा गया है। शहर के चारों ओर भजन कीर्तन का दौर चल रहा है। वहीं शहर में कोई ऐसा खाली स्थान नहीं है जहां के तिलकहरू नहीं डेरा डाले हुए हैं। बेमौसम बारिश और बर्फबारी से किसान चिंतित। बेमौसम बारिश का असर हजारीबाग जिले के बड़कागांव प्रखंड क्षेत्र में भी देखने को मिला है। बारिश और ओलावृष्टि से खेतीबाड़ी के साथ साथ किसान और व्यवसायियों को भी नुकसान होने की चिंता सताने लगी है। इस बारिश के कारण खेतों में पानी भर गया है। इससे प्रखंड क्षेत्र में काफ़ी नुकसान की संभावना जताई गई है। बड़कागांव प्रखंड में गुरुवार की मध्य रात्रि से अनायास बारिश होने लगी। यह सिलसिला शुक्रवार को भी जारी रहा। इस दौरान ओलावृष्टि के साथ जमकर बारिश भी हुई है। Jharkhand हाई कोर्ट कहा, सिर्फ ऐसे अधिकारी की हो नियुक्ति जिन्हें जंगल और जानवर से हो प्रेम। Jharkhand हाई कोर्ट ने लातेहार में हुई हाथी व हाथी के बच्चे की मौत पर स्वतः संज्ञान से दर्ज मामले में सुनवाई के दौरान कहा कि सिर्फ विजन डॉक्यूमेंट से कुछ नहीं होगा, विभाग को जमीनी स्तर पर काम करना होगा। विभाग में सिर्फ वैसे अधिकारी या कर्मचारी की नियुक्ति करनी होगी जिनको जंगल और जानवरों से प्यार हो। इसके बाद ही जंगल और जानवरों को बचाया जा सकता है। अदालत ने कहा कि अगर अधिकारी अपने आप में सुधार नहीं लाएंगे तो आगे भी जंगल बर्बाद होते रहेंगे। पोस्ट कार्ड फ्रॉम Jharkhand नाम से बन रहा डॉक्यूमेंट्री। नेशनल ज्योग्राफिक्स Jharkhand की संस्कृति, प्राकृतिक सौंदर्य और अमूल्य वन संपदा को देश दुनिया के सामने लाएगा। नेशनल ज्योग्राफिक ने पोस्ट कार्ड फ्रॉम Jharkhand नाम से बनने वाली डॉक्यूमेंट्री पर काम भी शुरू कर दिया है। शुक्रवार को प्रोजेक्ट भवन सचिवालय में संस्था से जुड़े प्रतिनिधियों ने मुख्यमंत्री hemant सोरेन के समक्ष इस बाबत प्रस्तुति दी।
इस मौके पर मुख्यमंत्री ने कहा कि Jharkhand में पर्यटन के क्षेत्र में व्यापक संभावनाएं हैं। खान और खनिज के अलावा यहाँ के लोग खासकर आदिवासियों और उनकी परंपरा, रीति रिवाज, कला संस्कृति, खान पान और रहन सहन के साथ साथ प्राकृतिक सौंदर्य, प्राचीन ऐतिहासिक धरोहर, पुरातात्विक अवशेष, हेरिटेज काफ़ी प्रसिद्ध हैं। Jharkhand में कोरोना के 507 नए केस मिले हैं, जबकि 708 मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। Jharkhand में कोरोना के कुल एक्टिव केस की संख्या तीन हज़ार अंठावन है। भारत में एक लाख पच्चीस हज़ार तीन सौ पैंतालीस नए केस मिले हैं, जबकि दो लाख उनतीस हज़ार नौ सौ छियालीस मरीज स्वस्थ भी हुए। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या तेरह लाख चौबीस हज़ार एक सौ एक है। Jharkhand में शराबबंदी कितना आसान या मुश्किल जाने। बिहार में शराबबंदी को लेकर मचे राजनीतिक भूचाल के बीच अब Jharkhand में भी शराबबंदी की आवाज़ सभी दिशाओं से गूंजने लगी है, लेकिन Jharkhand की तस्वीर बिहार से थोड़ी अलग है। बिहार में जहां शराबबंदी का विरोध विपक्षी पार्टियां कर रही है, वहीं Jharkhand में शराबबंदी के पक्ष और विपक्ष में सत्ताधारी झामुमो के ही दिग्गज नेता खड़े हो रहे हैं। आलम यह है कि मुख्यमंत्री Hemant Soren जहां राजस्व बढ़ाने के लिए नई शराब नीति बनाने की कवायद से जुटे हैं, वहीं शराब बेचने का तरीका बताने के लिए छत्तीसगढ़ से विशेषज्ञ बहाल कर रहे हैं। वहीं झामुमो के राष्ट्रीय अध्यक्ष और पूर्व मुख्यमंत्री शिबू सोरेन Jharkhand में शराब बेचने के खिलाफ हैं। वह सार्वजनिक रूप से शराबबंदी लागू करने की मांग कर रहे हैं। Ranchi के सभी सीएचसी में 10 फरवरी तक ब्रेस्ट और सर्वाइकल कैंसर पर जांच शिविर। विश्व कैंसर दिवस के मौके पर Ranchi जिला के सदर सहित सभी सीएचसी में ब्रेस्ट और सर्वाइकल कैंसर को लेकर जांच शिविर की शुरुआत की गई है। 4 फरवरी से 10 फरवरी तक सदर अस्पताल सहित सभी सीएचसी में ब्रेस्ट, सर्वाइकल और ओरल कैंसर की जांच का आयोजन किया जाएगा ताकि ससमय इसकी पहचान की जा सके। मोरहाबादी मैदान से आज से हटेगा अतिक्रमण। मोरहाबादी मैदान से शनिवार से अतिक्रमण हटाया जाएगा, इसकी तैयारी कर ली गई है। पहले अस्थायी, इसके बाद अस्थायी अतिक्रमण हटाया जाएगा। शुक्रवार को जिला प्रशासन की टीम शहर सीओ और बड़गाई सीओ के नेतृत्व में पहुंची। टीम ने फाइनल मापी की है। शनिवार से अस्थायी अतिक्रमण के खिलाफ अभियान भी चलाया जाएगा। अस्थायी अतिक्रमण करने वालों को बिहार भू सुधार अधिनियम के तहत नोटिस भी दिया जाएगा। स्कूल खुले, उपस्थिति कम पर उत्साह भरपूर। राजधानी Ranchi में एक महीना से अधिक समय के बाद शुक्रवार को स्कूल खुल गए हैं। अधिकांश स्कूलों में उपस्थिति अपेक्षाकृत कम ही रही, लेकिन विद्यार्थियों में उत्साह जबरदस्त था। कम उपस्थिति के बाद भी नियमित रूप से कक्षाएं चली। स्कूलों की ओर से कोरोना गाइडलाइन का पालन करते हुए बच्चों को सोशल डिस्टेंसिंग के साथ कक्षाओं में बैठाया गया। वहीं स्कूल में प्रवेश के साथ ही बच्चों के हाथों को सैनिटाइज कराया गया और थर्मल स्कैनिंग भी की गई। जो बच्चे मास्क पहनकर नहीं आए थे उन्हें स्कूल की ओर से मास्क भी उपलब्ध कराए गए। मारवाड़ी स्कूल के प्राचार्य आशीष कुमार ने बताया कि पहले दिन लगभग पंद्रह प्रतिशत उपस्थिति रही है।
आईएचएम Ranchi का पहला प्लेसमेंट शानदार। Institute of hotel management Ranchi के छात्रों का बेहतर प्लेसमेंट हुआ है। पहला प्लेसमेंट ड्राइव के तहत छात्रों को रिलायंस में लाखों का पैकेज मिला है। तेरह छात्रों को तीन लाख पच्चीस हज़ार रुपये का पैकेज दिया गया। इस मौके पर संस्थान के प्राचार्य डॉक्टर भूपेश कुमार ने चयनित छात्रों को बधाई देते हुए बेहतर भविष्य की शुभकामनाएं भी दी है। Jharkhand के सात जिलों में पहली डोज के शत प्रतिशत टीकाकरण का लक्ष्य पूरा। Jharkhand के सात जिलों ने वयस्कों के पहली डोज के शत प्रतिशत टीकाकरण का लक्ष्य पूरा कर लिया है। इसमें बोकारो, dumka, पूर्वी सिंहभूम, गुमला, खूंटी, लातेहार तथा पश्चिमी सिंहभूम जिला शामिल हैं। पूरे Jharkhand की बात करें तो लगभग अब तक छियानवे प्रतिशत वयस्कों को पहली डोज का टीका लग चुका है। इन जिलों में वयस्कों को पहली डोज के शत प्रतिशत टीकाकरण का लक्ष्य पूरा कर लिया है। वहां अभी भी इन डोज का टीकाकरण हो रहा है, क्योंकि सभी जिलों के लिए लक्ष्य अनुमानित आबादी के आधार पर तय किए गए थे। इसके बाद भी जो लोग बचे हैं उन्हें भी टीका लगाया जा रहा है। Jharkhand में भारी मात्रा में खाद्यान्न उपलब्ध। केंद्रीय खाद्य प्रसंस्करण एवं उपभोक्ता मामले की राज्य मंत्री साध्वी निरंजन ज्योति ने लोकसभा में बताया कि कोरोना संक्रमण काल में प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के तहत Jharkhand के दो सौ चौंसठ लाख लाभुकों को प्रति महीने पाँच किलो अनाज निःशुल्क उपलब्ध कराया जा रहा है। यह जानकारी मंत्री ने लोकसभा में सांसद संजय सेठ द्वारा पूछे गए सवाल के जवाब में दिया। उन्होंने बताया कि Jharkhand में कुल लाभुकों की संख्या दो करोड़ चौंसठ लाख सात हजार आठ सौ अंठावन है। Ranchi में लाभुकों की कुल संख्या उन्नीस लाख छियासी हजार पचहत्तर है। इन योजना का संचालन मार्च 2022 तक किया जाना है। Jharkhand सरकार इको टूरिज्म करने जा रही विकसित। सरकार ने Jharkhand में पर्यटकों को आकर्षित करने, उन्हें गुणवत्तापूर्ण सुविधा उपलब्ध कराने और इस क्षेत्र में निजी निवेश आकर्षित करने के लिए नई पर्यटन नीति बनाई है। नीति की मंत्रिपरिषद से स्वीकृति प्राप्त हो चुकी है। इसमें कोई संदेह नहीं कि आने वाले दिनों में पर्यटन से रोजगार के अवसर सृजित करने और राजस्व में बढ़ोतरी करने के विजन के साथ Jharkhand पर्यटन के क्षेत्र में बदलाव का वाहक बनेगा। Jharkhand में 12 से 14 साल तक के किशोरों का लगेगा कोरोना वैक्सीन। Jharkhand में 12 से 14 साल तक के किशोरों को कोरोना का टीका देने की तैयारी शुरू कर दी गई है। स्वास्थ्य विभाग के अनुसार इसके लिए करीब 23 लाख किशोरों को चिन्हित किया गया है। टीका देने की प्रक्रिया 15 से 18 साल की तरह ही रहेगी। स्कूल और टीका केंद्र पर अलग से टीका देने की व्यवस्था की जाएगी। क्षेत्र के कुछ स्कूलों को मिलाकर एक स्कूल को सेंटर बनाया जाएगा, जहां किशोरों को टीका दिया जाएगा। बता दें, टीकाकरण फरवरी के अंतिम सप्ताह या मार्च के प्रथम सप्ताह से शुरू होना है।
सीनियर वॉलीबॉल चैंपियनशिप के लिए Jharkhand टीम का चयन। Jharkhand सरकार द्वारा कोरोना गाइडलाइन में छूट देने के बाद Jharkhand के वॉलीबॉल खिलाड़ियों का नेशनल सीनियर चैंपियनशिप में भाग लेने का रास्ता साफ हो गया है। Jharkhand में खेल गतिविधियां प्रतिबंधित होने के कारण Jharkhand वॉलीबॉल संघ ने भुवनेश्वर में आयोजित होने वाले सीनियर वॉलीबॉल चैंपियनशिप में टीम भेजने में असमर्थता व्यक्त की थी, लेकिन सरकार की ओर से छूट मिलने के बाद Jharkhand वॉलीबॉल संघ ने गोड्डा में चयन शिविर आयोजित कर महिला पुरुष टीम का चयन कर लिया है। टीम 7 से 13 फरवरी तक भुवनेश्वर के किट विश्वविद्यालय में आयोजित होने वाली सीनियर राष्ट्रीय वॉलीबॉल प्रतियोगिता में भाग लेगी। जैविक खेती से Jharkhand में आगे बढ़ रही आधी आबादी। राजधानी Ranchi समेत आसपास के जिले हजारीबाग, गुमला, चतरा व लोहरदगा में ऐसे कई किसान हैं जो जैविक खेती को बढ़ावा देने में अपना खून पसीना बहा रहे हैं। इन किसानों को बाकायदा कृषि विभाग से प्रशिक्षण भी दिया जा रहा है। मज़ेदार बात यह है कि इस प्रशिक्षण में महिलाएं अधिक से अधिक शामिल हो रही है। इस संबंध में धान अनुसंधान केंद्र हजारीबाग के वैज्ञानिक पंकज कुमार सिंह बताते हैं कि कैंसर जैसी घातक बीमारी से बचने के लिए हमें अपने खान पान के साथ साथ अनुशासित जीवन शैली अपनाना होगा। उन्होंने कहा कि मानव जीवन में यदि सबसे अधिक किसी से खतरा है तो वह रासायनिक खाद से ही है। चुनाव के लिए केंद्र ने Jharkhand से मांगा सीआरपीएफ के 30 कंपनी। पंजाब, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, गोवा व मणिपुर में शांतिपूर्ण चुनाव को लेकर केंद्र सरकार ने Jharkhand सरकार से पदस्थापित सीआरपीएफ के जवानों की 30 कंपनी मांगी है। Jharkhand पुलिस मुख्यालय इस बात को लेकर परेशान है कि Jharkhand में नक्सलियों के विरुद्ध हुई कार्रवाई के बाद नक्सली किसी बड़ी घटना को अंजाम दे सकते हैं। बल केंद्र को दिए जाने से Jharkhand में नक्सल विरोधी अभियान प्रभावित हो सकता है। पुलिस मुख्यालय ने Jharkhand सरकार को पत्र लिखकर यह आग्रह किया है कि केंद्र को इस समस्या से अवगत कराते हुए अनुरोध किया जाए। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.